Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में न्यू रिक्रूटमेंट की डिस्कस करने वाले हैं, जो कि वैकेंसीज आउट की गई है टाटा पावर की तरफ से। देखिए गाइस, टाटा पावर की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग की आउट कर दी गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये टोटली रेगुलर जॉब्स होने वाली है, यानी कि परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज है और ऑल इंडिया के कैंडिडेट मेल एंड फीमेल सभी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। That is great opportunity, fresher apply कर सकते हैं। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज चर्चा करने वाले हैं कि कौन कौन सी ट्रेड एंड ब्रांच के लिए वैकेंसीज है, कैसे अप्लाई करना है, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या होने वाली है और एप्लीकेशन का प्रोसेस क्या होता है। देखिए गाइस, एक्चुअली होता है ना कि इन्फॉर्मेशन जो होती है इंडस्ट्री डिमांड में, वो उसमें रिज्यूमे का प्रोसेस होता है, एप्लीकेशन का प्रोसेस थोड़ा सा आपको डिफिकल्टी लगता है अदर देन गवर्नमेंट जॉब्स के हिसाब से। तो मेरी वीडियोस को पूरा देखिएगा, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा, ताकि आपकी जितने भी सारे डाउट्स हैं एप्लीकेशन प्रोसेस को लेकर वो खत्म हो जाएगी। ओके, तो लेट स्टार्ट नाउ. इससे पहले मैं बता दूं, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स के अपडेट आपको बराबर मिलते रहे। गाइस, आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी को देने वाले हैं, शायद आपके या आपके जानने वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। गाइस देखिए, हमारी जैसे ही डिग्री कंप्लीट होती है, हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है कि हमें प्लेसमेंट जल्द से जल्द भैया मिले और अच्छी खासी डिपार्टमेंट में मिले। सभी अपने कॉलेज के बाद चाहते हैं कि उनकी कोर जॉब में ज़रूर एक बार जॉब लगे, आगे सक्सेसफुल करियर इसमें अच्छा रहता है, करियर फॉलो करें। I T F C, देखिए guys, I T S C S branch के जो स्टूडेंट होते हैं ना, उनको ये जॉब्स काफ़ी आसानी से मिल जाती है, लेकिन वहीं पर civil, electrical, electronics and mechanical engineers student इतनी आसानी से जॉब जो है वो नहीं ले पाते हैं। अपने मेरे चैनल पर कई बार है Unacademy workshops and core engineering courses के बारे में देखा होगा। ये कोर्सेस इंडस्ट्री स्पेशलिस्ट के थ्रू बनाए गए हैं गाइस, और आज आपको मौका मिल रहा है उन लोगों से क्लास लेने का जिन्होंने ये कोर्स को डिज़ाइन किया है। Unacademy present path to placement, जहां आप उन लोगों से मिल पाएंगे जिन्होंने आपकी तरह ही करियर बनने का या फिर करियर बनाने का एक ड्रीम देखा था, लेकिन वो आसानी से उन्होंने ड्रीम को पूरा किया है और किस पाथ को फॉलो करते हुए ये आज सक्सेसफुल हैं। और देख सकते हैं यहाँ पर mechanical, electrical, electrical, civil engineers के लिए, और ये सारे गाइस टॉप कोई फाउंडर हैं या फिर कोई अच्छे कंपनीज में एक अच्छे पोस्ट पर हैं जिनके द्वारा आपको सीखने का मौका मिलने वाला है। और ये सारे ऑनवर्ड होने वाले हैं ग्यारह बजे, जो कि 16 जुलाई को ये आपकी होने वाली है। एनरोल कर सकते हैं, लिंक सारी डिस्क्रिप्शन मौजूद है। कौन कौन से आपके जो है देख सकते हैं एजुकेटर जो आपको पढ़ाने वाले हैं टॉपिक, जैसे अपूर्व मित्तल जी हैं, सर्विंग टेक्निक में होने वाली है, और अर्नब सेन जी जैसे bending moment and shear force diagrams की सिंप्लीफाइड करने वाले हैं, आनंद शंकर मुंगे जो होंगे VLSI history and trend पे दिखाई जाएगी। डॉक्टर मोहिनी जी आपको एप्लीकेशन ऑफ आईओटी दिखाने वाले हैं। उसके बाद दामोदरम जी हैं जो कि सर्किट सिमुलेशन के बारे में देने वाले हैं। डीप संगीत मेल्डी जी आपको ऑल अबाउट AUTOCAD के बारे में बताने वाले हैं। देन आपको जो मिलती है प्रसाद जोशी जी को hybrid electrical vehicle need of the hour कैसे वर्क करती है इस पे क्लास लेने वाले हैं। वीके साबू जी यहाँ पर manufacturing in the twenty first centuries में कैसे डेवलप्ड होगी। उसके बाद Amit Nirmal ji then application of analysis front and automobile sector के बारे में क्लास लेने वाले हैं। इनकी टाइमिंग आप देख सकते हैं, ये बिल्कुल फ्री में एनरोल कर सकते हैं गाइस, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अगर कोड यूज़ करना रहे तो यहाँ पर DILIPG10 कोड यूज़ कीजिएगा, ये, आ, सेशन बिल्कुल फ्री हो जाएगी। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, एनरोल नाउ। तो गाइस एक्चुअली मैं ये टीसीएस की ऑफिशियल वेबसाइट है TCS I one, hopefully इनका नाम तो सुना ही होगा क्योंकि आपने रिलेवेंट फील्ड में एग्जामिनेशन जरूर दी होगी, आरआरबी रेलवेज का हो गया या फिर एसएससी बैंकिंग में। तो यहाँ पर टीसीएस आई वन है, ये डिजिटल लर्निंग हब है और ये टाटा पावर से रिक्रूटमेंट या फिर टाटा ग्रुप की मोस्टली रिक्रूटमेंट अब यहाँ पे पब्लिश होने लगी है 2022 से। तो ये ग्रेट अपॉर्चुनिटी है। यहाँ पर रिलेवेंट फील्ड में जॉब्स की वैकेंसीज की नोटिफिकेशन अपडेट की गई है फॉर ट्रेनिंग इंजीनियर हो गया या फिर एग्जीक्यूटिव फाइनेंस में अलग अलग पोस्ट वाइज यहाँ पर वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी। एक्चुअली में हर मंथ यहाँ से नोटिफिकेशन पब्लिश होती है, लेकिन सही मायने में आपको किस पोस्ट पे अप्लाई करना चाहिए, किस पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशंस मांगी जाती है, ये चीज़ें पोस्टली जो है इंपॉर्टेंट हो जाती है। बात करें ट्रेनिंग इंजीनियर नेट की रिक्रूटमेंट है, जहां पर आप देख सकते हैं ये आपकी लोकेशंस होने वाली है। यहां पर अप्लाई करने के लिए आपके पास 17 जुलाई 2022 तक टाइम दिया गया है। ट्रेनिंग इंजीनियर जावा में वैकेंसीज है, इसकी भी लोकेशन आप देख सकते हैं दो दिन पहले अपडेट की गई है, इसकी भी 17 जुलाई तक है। उसके बाद आपको मिल जाएगी ट्रेनिंग इंजीनियर जो कि क्लाउड कंप्यूटिंग में वैकेंसीज है, 17 जुलाई तक अपडेट है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ट्रेनिंग इंजीनियर पाइथन की मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे नोडल जेएस में निकाली गई है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर में निकाली गई है, 5 अगस्त तक इसकी लास्ट डेट है। मैं सबके लिए बता रहा हूँ, फॉर डिप्लोमा वालों के लिए भी। एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग जो एचआर में रिक्रूटमेंट है, यहाँ पर 8 अगस्त तक लास्ट डेट है। General management for executive training के अंदर इनकी भी रिक्रूटमेंट है। फाइनेंस ट्रेनिंग के लिए है जहाँ पर बीकॉम वगैरह अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे जीईडी की मिल जाती है, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग जो नॉर्दर्न उड़ीसा डिस्ट्रीब्यूशन जो लिमिटेड है, यहाँ से रिक्रूटमेंट आउट की गई है। मल्टीपल, मल्टीपल सिटीज़ में आपकी यहाँ पर होने वाली है जॉब लोकेशन। 8 अगस्त तक इसकी लास्ट डेट है। और डिप्लोमा इंजीनियरिंग ट्रेनिंग की रिक्रूटमेंट है, ये भी आपकी जो होगी नॉर्दर्न उड़ीसा में होने वाली है। तो ये दो पोस्टें इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए सबसे पहले देखते हैं ग्रेजुएट के लिए। तो यहाँ पे पोस्टें शो करेगी। सबसे पहले जीईडी की देखते हैं, इनकी ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए नॉर्दर्न उड़ीसा डिस्ट्रीब्यूशन लिमिटेड में वैकेंसीज है। पोस्ट आप देख सकते हैं और ओपनिंग आपकी बालासोर उड़ीसा में रहने वाला है। अलग अलग सिटीज हैं उड़ीसा की, यहाँ पर होगी। एक्सपीरियंस की यहाँ पर जो डिमांड की गई है 0 से 2 ईयर, यानी कि बिल्कुल ही फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। यहाँ पर अप्लाई करने के लिए जितने भी स्टूडेंट हैं, अगर मैं बात करूँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं, इसलिए मैं बोलता हूँ मेरी वीडियो जो भी देख रहे हैं, अगर प्राइवेट जॉब में इन्फॉर्मेशन चाहिए, सबसे पहले काम करो लिंक्डइन में प्रोफाइल बनाओ, अपनी क्रिएट करो। दूसरा काम ये करो, वीडियोस के नीचे अपनी ब्रांच और अपना स्टेट जरूर मेंशन करो, इससे रिलेटेड मैं वैकेंसीज लाने की कोशिश करता हूँ। ओके, तो ये पहला काम जरूर करना, कमेंट जरूर करो कौन सा ब्रांच है आपका, किस स्टेट से आप हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो से टू ईयर की रिलेवेंट फील्ड में एक्सपीरियंस की डिमांडेड की गई है। अब यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकता है। सैलरी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, देख सकते हैं चार लाख अट्ठासी हज़ार के रूप में एनुअली आपको मिलती है। अप्रॉक्सीमेटली मान के चलो लगभग तो चालीस हज़ार के लगभग आपको कम से कम मिनिमम सैलरी आपको मिलेगी ही मिलेगी। ओके, अब जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए eligible होंगे वही अप्लाई नाउ बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एप्लीकेशन का लिंक एक्टिवेट हो जाएगी, क्योंकि मैं एप्लीकेबल नहीं हूँ इसलिए यहाँ पे बता रहा है। देन आपको स्किल्स वगैरह क्या है, बेसिक क्वालिफिकेशंस क्या मांगी जाएगी, जैसे कि देख सकते हैं bachelor degree B BTech electrical electronics engineering मांगी गई है, ये सारे अप्लाई कर सकते हैं। प्रीफर्ड क्वालिफिकेशंस क्या होगी, ये सारे जनरल इंटेलिजेंस यहाँ पर रखने वाली है। आठ अगस्त दो हज़ार बाईस को आपकी लास्ट डेट आपकी होने वाली है। बेनिफिट्स वगैरह टोटली शो करेगी। तो होपफुली ये जीटी वालों के लिए समझ में आ चुका होगा, जितने भी बी बीटेक हैं अप्लाई आप ज़रूर करना। रिज्यूमे आपको यहाँ पे अपलोड करनी होती है एंड बेसिक क्राइटेरिया आपको फॉलो करनी होती है। अब चलिए देखते हैं DET यानी कि डिप्लोमा इंजीनियरिंग ट्रेनिंग के रिक्रूटमेंट को। तो ये डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की आपको मिल जाएगी। इनका भी सेम लोकेशन है नॉर्दर्न उड़ीसा डिस्ट्रीब्यूशन लिमिटेड में, और ये अलग अलग सिटीज़ आपकी होने वाली है। इनकी यहाँ पर जो रहने वाली ये भी बिल्कुल फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। दो लाख अस्सी हज़ार से लेकर दो लाख अस्सी हज़ार अगर मैं मान के बात के चलूँ तो लगभग लगभग कम से कम यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार, पच्चीस से अट्ठाईस हज़ार के बीच में पर मंथ आपको यहाँ पर सैलरी मिलती है। अब देखिए गाइस, यहाँ पे DET डिमांडेड की गई है, ये नहीं कि डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग ही अप्लाई कर पाओगे। यहाँ पर आपने आईटीआई कर रखी है, आईटीआई प्लस लेटरल एंट्री से अपने डिप्लोमा किया हुआ है, यानी कि आईटीआई प्लस टू ईयर की डिप्लोमा है। आप बिल्कुल ये सारे पोस्ट पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पर अगर देखोगे कि क्या यहाँ पर आपकी ब्रांचेज होने वाली है, तो एक्चुअली डिप्लोमा Electrical इंजीनियर की डिमांडेड की गई है विद सिक्सटी परसेंट मार्क्स होनी चाहिए। आठ अगस्त तक इसका भी लास्ट डेट है अप्लाई करने की। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए eligible हैं, सबसे पहले अपने रिज्यूमा क्रिएट करो एंड अप्लाई now button पे क्लिक करो। उसके बाद यहाँ से बेसिक क्राइटेरिया टीसीएस में रजिस्ट्रेशन करो, देन अप्लाई करो। ओके, अब जो भी कैंडिडेट अप्लाई करने के लिए eligible हैं, ये सारी पोस्टों पे अप्लाई आप कर सकते हैं। लिंक सारी डिस्क्रिप्शन मौजूद है। फिर भी आपको कहीं पर भी डाउट लगे, कोई चीज़ का इशू हो, अब बेझिझक कमेंट करना, आपकी टोटली हेल्प एंड रिप्लाई की जाएगी। तो होपफुली गाइस वीडियो इस पर लगी हो, please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।